Hello friends, welcome to educational insight. दोस्तों, बेसिक शिक्षा की कमान संभाल रहे स्कूल शिक्षा महानिदेशक श्री विजय किरण आनंद जी का दायरा दोस्तों बढ़ गया है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि स्कूल शिक्षा महानिदेशक अब माध्यमिक शिक्षा विभाग के भी डीजीएसई यानी director general of school education होंगे। इस संबंध में शासन स्तर से औपचारिक पत्र निर्गत हो गया है, जिसके अंतर्गत ये बात कही गई है कि बेसिक एजुकेशन पे कार्य करते हुए जो स्कूल शिक्षा महानिदेशक का पद सृजित हुआ था, अब उसे विस्तारित किया जा रहा है, यानी कि माध्यमिक शिक्षा विभाग भी अब इनके दायरे में होंगे और माध्यमिक शिक्षा में जो शिक्षा निदेशक हैं उनकी जो शक्तियाँ हैं उसको अवक्रमित कर दिया गया है, यानी कि अब स्कूल शिक्षा महानिदेशक ही पूरे के पूरे बेसिक शिक्षा विभाग और माध्यमिक शिक्षा विभाग दोनों की कमान संभालेंगे। आइए दोस्तों देखते हैं, इस संदर्भ में शासन स्तर से पत्र निर्गत हुआ है। इसमें हम देखते हैं कि माध्यमिक शिक्षा विभाग के अंतर्गत स्कूल शिक्षा महानिदेशक के क्या कार्य होंगे। दोस्तों, शासन स्तर से पत्र निर्गत हुआ है उत्तर प्रदेश शासन बेसिक शिक्षा अनुभाग एक से लखनऊ, दिनांक 10 नवंबर 2022 को पत्र निर्गत हुआ है। कार्यालय ज्ञाप के माध्यम से बात कही जा रही है यही कि महानिदेशक स्कूल शिक्षा डीजीएसई का पद शासन के कार्यालय आदेश संख्या four two zero nine oblique अड़सठ dash one dash two zero one nine dash three three small bracket five nine oblique two zero one nine दिनांक एक अक्टूबर 2019 द्वारा सृजित करते हुए उक्त पद पर भारतीय प्रशासकीय सेवा के सचिव स्तर के अधिकारी या राज्य परियोजना निदेशक समग्र शिक्षा अभियान के समकक्ष स्तर के अधिकारी को तैनात किए जाने की स्वीकृति प्रदान की गई। तत्क्रम में शासन के कार्यालय आदेश संख्या four nine zero nine oblique five oblique two zero one nine oblique अड़सठ dash one dash two zero one nine dash three three small bracket five nine oblique two zero one nine दिनांक 12 दिसंबर 2019 द्वारा महानिदेशक स्कूल शिक्षा के कार्य एवं दायित्व निर्धारित किए गए हैं।
अब दूसरा बिंदु इसमें यह कहता है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में स्कूल शिक्षा के अंतर्गत पूर्व प्राथमिक शिक्षा से लेकर कक्षा 12 तक की एकीकृत शिक्षा व्यवस्था की संकल्पना की गई है। अब दोस्तों ये बेसिक शिक्षा और माध्यमिक शिक्षा को इंटीग्रेट किया गया है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में। यही कारण है कि बेसिक शिक्षा में जो महानिदेशक हैं उन्हें माध्यमिक शिक्षा विभाग की भी कमान अब सौंप दी गई है। उक्त के परिप्रेक्ष्य में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के प्रावधानों को सुचारू रूप से क्रियान्वित करते हुए एवं एकीकृत स्कूल शिक्षा व्यवस्था को राष्ट्रीय शिक्षा नीति की मंशा के अनुरूप मूर्त रूप देने के लिए बेसिक शिक्षा विभाग एवं माध्यमिक शिक्षा विभाग के मध्य समन्वय स्थापित करने हेतु तथा शासन के समकक्ष, शासन के समक्ष, सॉरी, तथा शासन के समक्ष स्कूल शिक्षा का समन्वित रूप प्रस्तुत करने की मंशा से महानिदेशक स्कूल शिक्षा के कार्य एवं दायित्वों में माध्यमिक शिक्षा विभाग से संबंधित कार्य एवं दायित्वों को सम्मिलित करते हुए विस्तारित किए जाने का निर्णय लिया गया है। तीसरा बिंदु है, अतएव श्री राज्यपाल एतद द्वारा बेसिक शिक्षा विभाग के अधीन समस्त निदेशालयों में कार्यरत अधिकारियों, कर्मचारियों पर कार्यकारी आब्लिक प्रशासनिक नियंत्रण एवं बेसिक शिक्षा विभाग में संचालित महत्वपूर्ण योजनाओं के त्वरित गति से संचालन एवं प्राथमिक शिक्षा के स्तर में गुणात्मक सुधार एवं शिक्षकों की दक्षता वृद्धि हेतु सृजित महानिदेशक स्कूल शिक्षा उत्तर प्रदेश के पद हेतु कार्यालय आदेश संख्या four nine zero nine oblique five oblique two zero one nine oblique अड़सठ dash one dash two zero one nine dash three three small bracket five nine oblique two zero one nine दिनांक बारह दिसंबर 2019 द्वारा निर्धारित कार्य एवं दायित्व को विस्तारित कर माध्यमिक शिक्षा विभाग के नियंत्रणाधीन समस्त निदेशालय को समाहित करते हुए माध्यमिक शिक्षा विभाग एवं बेसिक शिक्षा विभाग का विभागाध्यक्ष नामित करते हुए एतद द्वारा समस्त वित्तीय एवं प्रशासकीय अधिकार प्रदान किए जाते हैं। दोस्तों, जो भी डायरेक्टर लेवल पे ऑफिसेस हैं जहाँ पे निदेशक बैठते हैं, चाहे वो बेसिक एजुकेशन के डायरेक्टर हों चाहे माध्यमिक, पूरा का पूरा अब बेसिक और माध्यमिक का जो विभागाध्यक्ष है उसको श्री विजय किरण आनंद जी को सौंप दिया गया है। पूरी की पूरी एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल पावर भी इनको दोस्तों दे दी गई है।
चौथा बिंदु कहता है, महानिदेशक स्कूल शिक्षा के कार्य एवं दायित्व विषयक शासन के कार्यालय आदेश दिनांक 12 दिसंबर 2019 द्वारा निर्धारित कार्य एवं दायित्वों को विस्तारित करते हुए श्री राज्यपाल महोदया महानिदेशक स्कूल शिक्षा को माध्यमिक शिक्षा विभाग के नियंत्रणाधीन समस्त निदेशालय या कार्यालय को समेकित करते हुए निम्नलिखित कार्य एवं दायित्व सौंपे जाने की स्वीकृति प्रदान करते हैं। पहला बिंदु है समस्त निदेशालयों के निदेशकों के मध्य समन्वयन का प्रभावी पर्यवेक्षण। दूसरा, समस्त निदेशालयों के समस्त प्रस्तावों, आब्लिक सूचनाओं एवं आख्याओं का परीक्षण कर शासन को प्रेषित करना। तीसरा, बजट प्रस्ताव प्राप्त कर परीक्षणोपरांत प्रस्ताव शासन को उपलब्ध कराना। चौथा, निदेशालय एवं अधीनस्थ कार्यालयों द्वारा निर्गत की गई वित्तीय स्वीकृतियां, बजट आवंटन, व्यय एवं निधियों के प्रवाह का प्रभावी पर्यवेक्षण। आगे दोस्तों चलते हैं। पांचवा बिंदु है निदेशालय से उपभोग प्रमाण पत्र प्राप्त कर शासन को उपलब्ध कराना। छठवां बिंदु है पीएफ पीएफएमएस आधारित प्रणाली के क्रियान्वयन का पर्यवेक्षण। सातवां है समस्त भर्ती प्रक्रियाओं, स्थानांतरण, सेवा संबंधी मामलों का निस्तारण निदेशक के माध्यम से संपादित कराना। आठवां बिंदु है निदेशक के माध्यम से अध्यापकों हेतु प्रशिक्षण कैलेंडर तैयार कराना एवं ट्रेनिंग मॉड्यूल तैयार कर कराकर प्रशिक्षण की व्यवस्था कराना। नौवां बिंदु है समस्त मानव संसाधन का प्रबंधन निदेशक के माध्यम से करवाना तथा उसका पर्यवेक्षण करना। दसवां है उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद द्वारा संपादित किए जा रहे समस्त कार्यों को निदेशक के माध्यम से संपादित कराना, उसका पर्यवेक्षण करना एवं प्रशासनिक नियंत्रण करना। ग्यारहवां बिंदु है राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 की संकल्पना के अनुसार बोर्ड परीक्षाओं में सुधार करवाना एवं प्रभावी पर्यवेक्षण करना। बारहवां है संस्कृत शिक्षा परिषद से संबंधित कार्यों को निदेशक के माध्यम से संपादित कराना और उसका प्रभावी पर्यवेक्षण करना। तेरहवां बिंदु है माध्यमिक निदेशालय के अधीन मंडलीय एवं जनपदीय अधिकारियों पर प्रशासनिक नियंत्रण करना। दोस्तों ये बिंदु बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि माध्यमिक निदेशालय के अधीन जो मंडल स्तर के अधिकारी हैं और डिस्ट्रिक्ट लेवल के अधिकारी हैं, पर जो जैसे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो भी अधिकारी माध्यमिक में हैं, जैसे जिला विद्यालय निरीक्षक यानी डिस्ट्रिक्ट इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल, अब उनके ऊपर कंप्लीट एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल महानिदेशक स्कूल शिक्षा का हो जाएगा। चौदहवां बिंदु है माध्यमिक शिक्षा के अंतर्गत मानव संपदा प्रणाली विकसित कराकर लागू करवाना। अभी बेसिक एजुकेशन में मानव संपदा प्रणाली के माध्यम से अवकाश दोस्तों स्वीकृत होता है, पूरी की पूरी व्यवस्था हो चुकी है और सारे शिक्षक अपडेटेड हैं, मानव संपदा प्रणाली से ही अवकाश लेते हैं। अब इसको माध्यमिक शिक्षा में भी इस प्रणाली को विकसित कराकर लागू करवाने की जिम्मेदारी दी गई है।
माध्यमिक शिक्षा के अंतर्गत विभिन्न प्रकार के आंकड़ों हेतु एकीकृत पोर्टल विकसित कराकर क्रियाशील बनवाना। और अट्ठा सोलहवां बिंदु है, अंतिम बिंदु है कि निदेशक माध्यमिक की वार्षिक गोपनीय आख्या हेतु प्रस्तावक अधिकारी होंगे। दोस्तों, जो भी माध्यमिक के निदेशक हैं उनकी जो एनुअल कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट के प्रस्तावक अधिकारी कौन होंगे? विजय किरण आनंद जी। तो आगे दोस्तों चलते हैं, हम बात करते हैं महानिदेशक स्कूल शिक्षा को शिक्षा निदेशक माध्यमिक की वार्षिक गोपनीय आख्याओं हेतु प्रस्तावक अधिकारी बनाए जाने के दृष्टिगत इस संबंध में पूर्व में समय समय पर निर्गत समस्त शासनादेश, नियम, विनियमन, विनियम अवक्रमित समझे जाएंगे। तो यहाँ पे बड़ी बात हो रही है कि महानिदेशक स्कूल शिक्षा अब सर्वे सर्वा दोस्तों हो गए। ये दीपक कुमार जी के माध्यम से पत्र निर्गत हुआ है। आप प्रमुख सचिव हैं उत्तर प्रदेश शासन में, और आप दोस्तों देख सकते हैं कि इसकी कॉपी बेसिक और माध्यमिक शिक्षा के निजी सचिव को दोस्तों प्रेषित हुई है। यानी निजी सचिव माननीय राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार माध्यमिक शिक्षा विभाग उत्तर प्रदेश शासन, निजी सचिव माननीय राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार बेसिक शिक्षा विभाग उत्तर प्रदेश शासन। और इसी के साथ साथ सचिव स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार शास्त्री भवन नई दिल्ली को भी प्रेषित हुई है। आप दोस्तों देख सकते हैं महानिदेशक स्कूल शिक्षा उत्तर प्रदेश लखनऊ को, सचिव उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड प्रयागराज, चूँकि ये भर्ती भी करता है प्रवक्ता की, एलटी ग्रेड की, समस्त मंडलायुक्त और जिलाधिकारी महोदय को और जो समस्त सम्मानित वरिष्ठ अधिकारी हैं दोस्तों सभी को प्रेषित हुआ है। और इसमें आप दोस्तों देख सकते हैं कि ये जो बातें हो रही हैं इसमें सत्रहवां बिंदु है कि निदेशक मुद्रण एवं लेखन सामग्री राजकीय मुद्रणालय प्रयागराज को गजट के आगामी अंक में प्रकाशनार्थ एवं गजट की 200 प्रतियां उपलब्ध कराने हेतु प्रेषित। आज्ञा से महेंद्र प्रसाद भारती संयुक्त सचिव। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो इन्फॉर्मेशन लेटेस्ट अपडेट आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो लाइक करें, चैनल पर कमेंट करें, अपने जैसे दोस्तों तक जरूर साझा करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.